नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि बिहार में जो भी बाढ़ और भारी वर्षा के चलते या फिर सुखाड़ के चलते जो भी फसल नुकसान हुए थे, उसके लिए जो है कृषि इनपुट के लिए फॉर्म फिलअप करवाया गया था 2021-22 के लिए। तो अगर आपने भी फॉर्म फिल किया होगा तो अभी जो है कुछ अपडेट निकल के आए हुए हैं कि आखिर जो है पैसे क्यों रुके हुए हैं, आखिर जो है पैसा आपका कब आएगा। और आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको जो है हंड्रेड परसेंट सही जानकारी मिल जाएगा कि आखिर आपका पैसा जो है कौन सा प्रोसेस को फॉलो करके आपको जो है पैसे दिए जाते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना दिया गया है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं कि पेपर के माध्यम से यहाँ पे साफ साफ जानकारी दे दिया गया है कि सर्वर खराबी होने के चलते यहाँ पे कृषि इनपुट का जो है पैसा मिलने में लोगों को देरी हो रहा है। अब ये सर्वर कौन की सर्वर की बात हो रहा है उसके रिगार्डिंग हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले आप सभी को पता ही है कि जब भी आप फॉर्म फिल करते हैं तो फॉर्म फिल करने के बाद आपका जो भी डेटा है वो जो है आपका जो पंचायत के कृषि कोऑर्डिनेटर होते हैं उनके पास सेंड किया जाता है। मतलब कि उनके पास एक लॉगिन आईडी होता है, उनके मोबाइल से वो लॉगिन करते हैं मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से और उसमें जो है डेटा आपका जाता है। साथ ही साथ आपसे भी फिजिकल वेरिफिकेशन के नाम पे या फिर सत्यापन के नाम पे डाटा मांगा जाता है। वहाँ पे क्या होता है कि सभी को जो है मैनुअली यहाँ पे अप्रूव करना होता है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है, फोटो अपलोड करना होता है क्लिक करके, ठीक है। अब ऐसे में दोस्तों क्या हुआ है कि उन लोगों का जो सर्वर है जिस पे वो काम करते हैं वो सर्वर जो है सही से काम नहीं कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कि विभाग के जो भी सचिव हैं उन्होंने मतलब थोड़ा सा जाना कि आखिर लेट क्यों हो रहा है, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो भी यहाँ पे पंचायत स्तर पे कोऑर्डिनेटर काम कर रहे हैं उनसे उन्होंने बात किया, पूछा कि आखिर आप लोग लेट क्यों कर रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ जो भी यहाँ पे किसान सलाह कोऑर्डिनेटर हैं सॉरी, उन्होंने यहाँ पे साफ साफ कहा है कि हमारे पास जो भी सर्वर है, जो भी हम काम करते हैं मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से, उस पर जो है जल्दी डाटा अपलोड नहीं हो रहा है, सर्वर बहुत स्लो काम कर रहा है। जो भी लोग पंचायत के कोऑर्डिनेटर जुड़े थे उन्होंने कहा कि देखिए हम ग्यारह बजे से काम स्टार्ट कर रहे हैं और तीन बजे तक काम हो रहा है और बीच में एक घंटा में लगभग पाँच से सात लोगों का ही डेटा यहाँ पे अपलोड हो रहा है, यानी कि उन लोगों का फोटो अपलोड हो रहा है। अब ऐसे में बताइए कि हम कितना जल्दी जल्दी करें। तो देख सकते हैं कि सर्वर के खराबी होने के चलते यहाँ पे जो भी आपके पंचायत स्तर से आपका जो पंचायत कोऑर्डिनेटर होते हैं आपका सत्यापन करते हैं, फोटो अपलोड करते हैं, उनको जो है बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए जो यहाँ पे थोड़ा सा पैसे आपको मिलने में लेट हो रहे हैं। अब यहाँ पे आपको हम बता दें कि इसके रिगार्डिंग 22 लाख के समथिंग जो है लोग फॉर्म फिलअप किए थे, जिसमें से तेरह लाख पचास हज़ार लोगों का पंचायत स्तर से वेरिफिकेशन हो गया है। बाकी जितने भी लोग हैं उनका भी धीरे धीरे यहाँ पे स्तर से पंचायत स्तर से वेरिफिकेशन हो रहा है, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि पंचायत स्तर के सत्यापन के बाद ही आपका जो प्रोसेस है वो जो है एडीएम लेवल पर जाता है, यानी कि जो आपका अपर समाहर्ता होते हैं उनके पास जाता है।
और वहाँ से वेरीफाई होने के बाद मुख्यालय में आता है और मुख्यालय से जो है पैसे आपको आपके अकाउंट में सेंड कर दिए जाते हैं। तो तेरह लाख पचास हज़ार लोग का जो है यहाँ पे पंचायत स्तर से सत्यापन हो गया है। बाकी जितने भी लोग हैं उनका धीरे धीरे किया जा रहा है क्योंकि सर्वर की खराबी के चलते सभी का जल्दी नहीं हो पा रहा है। अब आप ही मतलब ये बताइए कि ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे के बीच में लोग काम कर रहे हैं, एक घंटा में सात से आठ लोगों का ही काम हो पा रहा है क्योंकि सर्वर अच्छा से काम नहीं कर पा रहा है। ऐसे में बताइए कि बहुत सारे लोग हैं, कितना जल्दी होगा। तो इसी को देखते हुए यहाँ पे सरकार ने जो है अपडेट मांगा है जो भी पंचायत कोऑर्डिनेटर है उनसे, तो उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि यहाँ पे सर्वर खराबी होने के चलते जल्दी काम नहीं हो रहा है, तो इसीलिए जो है पैसे यहाँ पे मिलने में देरी हो रहा है। आपको हम बता दें कि अगर आप अपना Status Check करना चाहते तो डीबीटी एग्रीकल्चर वेबसाइट पर जाकर जो है आप अपना Status Check कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपका जो है स्टेटस क्या बता रहा है। अगर आपका पंचायत स्तर पर वेरिफिकेशन पेंडिंग दिखा रहा है तो आपका जो है सत्यापन नहीं हुआ है और आपका जो है एडीएम लेवल पर दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि आपका जो है पंचायत स्तर से सत्यापन हो गया है और आपका जो अपर समाहर्ता होते हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट में होते हैं उनके पास आपका डेटा सेंड कर दिया गया है। अब वहाँ से जैसे ही अप्रूव होता है उसके बाद आपका मुख्यालय में जाएगा और वहाँ से आपका जो भी पेमेंट है वो पेमेंट आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर यहाँ पर सत्यापन के बाद ही, जैसे ही सत्यापन हो जाता है तो सत्यापन के बाद कहीं भी आई थिंक नहीं फंसता है। बहुत मतलब माइनर केस ऐसा होता है जो कि एडीएम लेवल पे या फिर मुख्यालय लेवल पे जाकर फंसता है, क्योंकि अकाउंट वगैरह अगर आप सही नहीं देते हैं उस कंडीशन में पैसे आने में थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। लेकिन आपका पंचायत स्तर सत्यापन हो जाता है, उसी के बेस पे आगे का भी प्रोसेस फॉलो होकर आपको जो है पैसे मिल जाते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वेट कीजिए, जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट निकलता है या फिर पैसे आने शुरू हो जाते हैं तो आपको जो हम वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे। बाकी अपडेट मिल गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। आपके मन में कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।